हेलो आस्पाइरेंट्स कैसो सब बढ़िया लास्ट लेक्चर के अंदर अपने क्या पढ़ा था अपन पढ़ रहे थे हुमन हेल्थ एंड डिजीज इनको नहीं पता है और जिनको यह नहीं पता है कि कौन से मीडियमी क्लास है इसके बाद में जो है कि हिंदी मीडियमी क्लास दो ऐदी दे आपने क्या पढ़ लिया था इस चेप्टर के अंदर आपने कः कर दी थी और अपने क्या पढ़ा था इन्सहां फोर्छा करी और जो बैरियर्स हैं वो मैंने समझा भी दिये थे मेरी कोड़ी उपर थी इसके पर माफी चाहूंगा इसलिए मैंने को सभी कर लिया चलो इनेट इमिलेटी के बारे में एक चीज और बता दूँए अपने बैरियर्स पढ़ ले थे फीजिकल बैरियर होता है जी फीजियो तब ही मज़ा आएगा वरना आपको फर्स लेक्चर नहीं लिए शकी लेक्टर में आऊगे तो फिर कोई मज़ा नहीं है फर्स लेक्चर लेके आना अगर आप पहली बार आ रहे हो तो साइटो काइन बैरियर पढ़ा उसके बाद में अब बढ़ेंगे अपन इसी के अंदर इंफ्लामेशन रही हें इसका इने इमिनीट का इंफ्लामेशन तो मक्हटिं ने काट लिया आपको मदुमक्ही मच्छर ने काट लिया थी Construction थन वहां से लाल हो जाएगा और क्या होजएगी और क्या हो जाएगा सुबर्फकर क्य होगी वहाँ पर क्या होगी, इचिंग होगी, थोड़ा दर्द भी होगा, ठीक है, तो यह सारी चीज़े देखने के मिलती हैं, उसको क्या बोलते हैं, इंफ्लामेशन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मच्छर ने काटा, और आप क्या हुआ, रेडनेस आई, स्वेलिंग आई, होती है, उसके बारे में बात कर लेंगे, और पेन, वो क्यों हुआ, उसकी भी बात कर लेंगे, तो देखो, यह क्या है, कोई टीशू है, यह अपनी बोडी का ही कोई टीशू है, ठीक है, और इस टीशू के अंदर क्या है, हर टीशू के अंदर क्या है, ब्लेड वेशल तो ह वो organism जो disease कोज कर सकता है उसको क्या बोलेंगे पन antigen बोलेंगे क्या बोलेंगे antigen बोलेंगे कोई भी antigen आया कोई antigen आया और वो यहां पर घुसने की कोसिस कर रहा है किसमें घुसने की कोसिस कर रहा है इस tissue के अंदर घुसने की कोसिस कर रहा है जैसा ही वो इस tissue के अंदर घु आजाएंगी कौन परकट हो जाएंगे यहांपर यहांपर कौन परकट हो जाएंगी Maas to sell Ind shines these और ये बाबू कोन है ये है Fahrak Original कि अंटीजभन आईजन जैसे ही टीशू के अंदर घूसने को स्ञाधा कौन परकट हो जाएंगी Maas जो है वह परकट हो जाएंगी और वह मास्ट जो क्या निकालती है यहां पर हमने को किसकी जूरत है हिस्टामीन की जोड़त है किसकी जोड़त है हिस्टामीन की तो क्या निकालेगी यह जो मास्ट सेले क्या रिलीज करेगी हिस्टामीन रिलीज करेगी हिस्टामीन रिलीज करेगी क्या रिलीज करेगी हिस्टामीन रिलीज करेगी अब यह हिस्टामीन से से होगा क्या हिस्टामीन से क्या होगा यहां पर क्या होगा यह किसका काम करेगा डाइलेशन का काम करता है क्या है वेजो डाइलेटर होता है लिख दू में इस क्या मास्ट इस्टामीन का लिख दू हिस्टामीन के बारे में यहां लिख देता हूं चलो कि हिस्टामीन क्या बावाल है जी इस्टामीन क्या होता है वेजो डाइलेटर होता है मतलब सीधी सी बात है कि जो ब्लड वेसल है उसको डाइलेट कर देगा इसको चोड़ा कर देगा जो ब्लड वेसल है उसकी साइज इतनी सीधी उसको इतना कर देगा चोड़ा करके इसको चोड़ा करके यह क्या करता है कुन करता है इस्टामीन करता है तो यह जो ब्लड वेशल आपकी जो इतनी सी थी जो इतनी थी इसको चोड़ा करके यह क्या कर देगा इसको बढ़ा देगा इसकी साइज क्या कर देगा मोटा कर देगा यहां से कि मास्क जैसे एंटिजन गुस्मे की कोशिश करेगा तो मास्क सेल आएंगी मास्क सेल क्या निकालेंगी इस्टामीन निकालेंगी और इस्टामीन क्या होता है वेजो डाइलेटर होता है तो क्या करेगा ब्लेड वेशल हो क्या कर देगा डाइलेट कर देगा डाइलेट कर दे वहाँ पर redness क्यों आजाती है, skin जो रेड क्यों हो जाती है, तो उसका reason भी बता देते हैं, जी आजो. जब यह जो आपकी blood vessel लेगे, क्या है, dilate हो चुकी है, तो इसके अंदर क्या है, यहाँ पर चोडी हो चुकी है, तो इसके इंदर blood भी बहुत ज़्यादा आएगा, तो क्या होगा, blood कैसा होता है, red color का होता है, क्योंकि उसमें RBC होती है, hemoglobin होता है, तो उसके उदर से क्या हो होता है, red color का होता है, अब blood का flow जो है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो वहाँ पर क्या आएगी, आपको लाला दिखाए देगा, redness आ जाएगी, तो swelling क्यों आती है, redness क्यों आती है, दो चीज़ा clear होगी, ठीक है, यह बही redness आ गई आपकी, ठीक बात है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, अब क्या होगा, यह चोड़ी तो हो गई, लेकिन इसके साथ साथ में क्या होगा, इसकी जो permeability है, जो इसकी permeability है, वो भी बढ़ जाएगी, इसकी permeability भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, मतलब क्या होगा simple सा है कि इसके अंदर छोटे छोटे छेद हो जाएंगे, यहां पर क्या हो जाएंगे, इस ब्लड यह जीज़ी डब्लू बीसीज़ और इस डब्लू बिसीच करेंगो इस छेद में से बाहर आने स्टा जाएगी इस यह किसे लड़ाई करेगी यह यह पर आ चुका है इससे क्या करेगी लड़ाई करेगी दोनों में डिशुम डिशुम होगा दोनों आपस में लड़ाई करेंगे जब लड़ाई करेंगे तब क्या होगी तब क्या होगा पेन भी होगा और इचिंग भी होगी दब आपको दर्द भी होगा थोड़ा थोड़ा क्योंकि यहां से निकल कर भाहर आ रही है तो यहां पर क्या होगा आपको पें फील होगा और आप खुजली भी होगी, इचिंग भी बहुगी ये बात हो गई अब बात करें हीट की. यह हीट क्यों होती है एक चीज होती है ठीक है पाइरोजन्स जो होते हैं यह क्या करते है यह क्या करते है यह क्या टेंपरेचर बढ़ा देंगे तो एसे ज्यादा सेंद नहीं कर पाएंगे अगर वह एक दो रही है तो फिर तो आपको डोक्टर को दिखाना चाहिए अदर्वाइस वह क्या है आपको बता रहा है कि आपके अंदर आपका कर रहा है वह लड़ाई कर रहा है थीक है अगर काशे इन उस्ट्रार पहे दो पटाव प्रेंगर di Kauf अには हैं तो ठीक है भया लेकिन इंदर बाह生 बंदर भाई बटी तो भाई बाईबार्थ होती है रही त आपने पğरी लाइफ दें करते हैं थिखते है बच्पेंन के अधरे, YOUR Church वैसे ही जो एक Chron dignity open life के अंदर करते है उसको गेन करते वायर करते हैं हासिल करद है था नहीं होती है biz भेज उसको नहीं करेंडर वह पर अभी से लोग coment4 यह वह आपको च्रीक इत्थ हो गया तो क्या हो गया एक बार आपके आया सरीर के प्रमने पहली बार में क्या है उसको रेस्पॉंस नहीं दे पाएगी और ऑपना काम कर देगा आपको स्मोल पोक्स हो जाएगा पहली बार आया है पहली बार आया है लेकिन अब अपना स्रीर है वो क्या हो चुका है उसको पता लग गया है कि श्मोल पोक्स आता है तब इस परकार की अंटी बोडी जाओ बनानी होती है अब माले लू अगली बार अगर स्मॉल पॉक्स एक बार हो गया ठीक है लेकिन अगली बार अगर स्मॉल पॉक्स का पेथोजन आया तो उसके लिए पहले से समान तयार रहेगा अपने पाफikum इसके लिए एंटी बोडी बना कर तयार रख ली थी तो यह क्या है मेमोरी भी अपनी वहला मिमीन सिस्टेम की पास में कि एक बार ऐसा कुछ आया था जरका है उसने एसा कुछ किया था तो इसलिए कि अपने आंटी बोडी बना लें उसको मेमरी है तब ही तो वह अगली बार वह अगली बार वही पर जनाएगा तो उसको लगजाएगा यह जो है सकता है तो तो पहली बार कोई या नहीं थी तुट नुक्सान करेगा लेकिं अब अपने जौ जवान है न को पता लगए कि जो टर्रिस्ट है वो ऐसे समान भी ऐसे से बड़े-बड़ी हथियार भी लेकर आ सकता है तो अपनी जो आर्मी वगेरा वोग्षी क्या कर लेगी बड़ी-बड़ी ह रहे घाता है फिर अगले बार को यह ऐसा है लेकर आएगा तो उसके लिए पहले सा तयार ही रहेगी और किसे वह आएगा उसको मार जाएगा से इस यहां पर हो रहा है यहां पर हो रहा है एंटीजन एंटीबोडी में होगा तो यह कहा है आफटर बर्थ होता है आप्टर बर्स अपन को मिलती है फिला है वह आफटर बर्थ हम मिलती है पर जेंट ओली in in vertebrates sorry एक ट्रीटमेंट दे रही थी वह सुमको कहा है एक ट्रीटमेंट डे रही थी वह लेडिया का है चाहिए वह एड़्स का है सब क्या है एक ही treatment दे रहे थी एक ही तरीके से उनको क्या है रोकने की कोशिश कर रही थी लेकिन acquired immunity जो है ना वो अलग अलग तरीके से काम करती है अगर वो malaria का एक देखने तो उसको malaria के पेफजन की तरीके से मारन और गोली मार हूं कि इसको बंसे उडाऊ तो पता रहे करना तो ईसको कैसे घ्रेट करना है कि को किस तरीके का ट्रेटमेंट देना है किस तरीके से उसको मारना है वैसे दगो इनेटेमिनेटी नोन स्पेसिफिक था ये स्पेसिफिक होती है इसको पता है कि कौन से पेदाजन को कैसे ट्रीट करना है सेल्फ और नोन सेल्फ में यह क्या कर सकती है रेकरगनाईज कर सकती है मतलब कि यह सेल अपनी है और यह सेल दूसरे की है अगर दूसरे की सेल अपनी बोडी के अंदर इंटर कर गई यह अपनी बोडी का पार्ट नहीं है यह बाहर से कुछ आ रहा है मलब यह अपनी बोडी का पास में अपनी यह पता है कि यह तो अपने लोग है इनको नहीं मारना है जो बाहर से आए हैं उनको मारना है तो यह क्या है रिकर राइस कर सकती है और इसके पास में हैं कि गया कि अगली बार जब आएगा अगली बार जब वैसा ही से आई तो उसके खिलाब पहले से अंटी बोडी तयार रहेंगी और उसको कहा है वहीं पर उसको मार दिया दाए गांगी तो किसके वज़ता है मेमρι है इसके पास में aqruid immunity के अंदर क्या होता है memory होती है उसकी वज़े से यह सारी जीचे हो रहे हैं चलो अब aqruid immunity यह वो दो रकार की होती है दो टायप की होती है एक होती है humoral Immunity ऊप दूरसरी होती है cell mediated immunity एक होती है humoral इसको का बोहनिते गोट मेरा आंदे को एंटी बोडी मीडियाइड इमूनुटी तो यहां पर कहा है rooms इंटी बोडी बनाने का काम करेंगो, एंटी बोडी बनाने काम करती है तो एंटी बोडी से अपन किसी एंटीजन को मार रहे हैं, एंटी-बोडीं से अपन किसी एंटीजन को मार रहे हैं, तो वो किस का केस है, वो training और किसी आप但 इस दो पिंग दो किसी को किड़नी ट्रास्प्लांट कर देंगे किसी के ट्रास्प्लांट कर देंगे किसी के ट्रास्प्लांट कर देंगे किसी के ट्रास्प्लांट नहीं कर सकते किड़नी ट्रास्प्लांट किसकी होगी उसकी होगी जो क्या होगा क्लोज रिलेटिव होगा जो क्या होगा यह उसको बहुत ही क्लोगती की लेंगे जो बहुत ही क्लोगती रिलेटीव हो और उसमें भी पहले क्या किया जाता है उनके टीशू जो है वो मैस करके देखे जाते हैं लेकिन अगर टीशू मैच नहीं हो रहे तो उसको किड़नी जो है वो नहीं ली जा सकती तो पहले टीशू मैच करके देखते हैं अगर टीशू मैच हुए तो उसके बाद में जो किड़नी है वो ट्रांस्प्लांट की जाती है उसके बाद में भी क्या लेना पड़ता है उस ऐ मिन्मुन सिस्टम इसको सप्रेस करके रखती हैं अगर वो सिस्टम अपने तरीके से पूरा काम करने लगेगा तो उस किडनी को क्या कर देगा रीजेक्ट कर देगा इसलिए क्या करने आपदा है उसको इम्मुनो सप्रेसिव टेबलेट्स वगएरा लेनी पड़ती है अजेंट लेने पड़ते हैं ताकि उसका इम्मुन सिस्टम जो है वो कम काम करें कम काम करेगा तो अपने जो किडिनी लगाई है बाहर से वह भी अच्छे तरीके से काम करती रहेगी वरना वो रिजक्ट कर दे टीमोरतित काम करें देखता है किकता है आ इसको कोन देखता को कि यूरी एक होता जाए हूं कि एक हो काम का सबसेक्राइए तिक कि बात करें कि बनते पर एंदर कुना यह नो कहां बनते हैं लिंफोड के होते हैं 1-2 होते हैं एक आपका प्रामिर ने मम इसेड स्वार्ण सिम्पल है लिंफोड ओर्गन जो है वो दूँताइब की होते हैं यज예요 और केंड्रिली निफर्ट ओर जंगान रिवर्ट फॉर्मेशन और मेच्जोरिटी थी बिलींफॉसाइट और त्लीमफॉसाइट कहां बनते हैं प्रामरी लिंफॉसाइट कहां पर बनते हैं यहिं आपको बता रहा हूँ कि B lymphocyte आपको बता लगा कि antibody बनाता है T lymphocyte, cell-mediated immunity के अंदर काम आएगा, लेकिन यह बनता कहां पर है, बनता कहां पर है, तो बनता कहां पर है, primary lymphoid organ है उसके अंदर इनका formation और इनकी maturity होती है, इनका जो बनना और इनका परिपक हुआ होना, maturity इनकी कहां पर आएगी, कहां पर होती है, primary lymphoid organs के अंदर होती है, किसकी B lymphocyte और T lymphocyte की, अब primary lymphoid organ को कहन से है, आपको पता लगा कि primary lymphoid organ के अंदर का है, B lymphocyte और T lymphocyte बनेंगे और वहाँ पर mature होंगे, लेकिन यह primary lymphoid organ होते कौन से है, होते कौन से है, तो आपने नाम सुना होगा, bone marrow, और thymus, ठीक है, एक हो bone marrow और एक होता थाइमस, यह दोनों ही क्या है, primary lymphoid organ है, दोनों ही क्या है, primary lymphoid organ है, तो bone marrow के अंदर क्या होता है, formation of B and T lymphocyte, B and T lymphocyte, जो है, वो दोनों का formation कहां पर होगा, bone marrow के अंदर होगा, मैंने आपको बता है, कि B and T lymphocyte दोनों बनते कहां पर है, primary lymphoid organ के अंदर बनते है, लेकिन primary lymphoid organ जो है वो दो परिकार के होते हैं, दो टाइप के होते हैं, एक है आपका bone marrow और एक होते है आपका thymus, अब इन दोनों में से कहां पर बनता है, तो B.O.T. lymphocyte जो है, वो दोनों का formation कहां पर होता है, आपके bone marrow के अंदर, B.O.T. lymphocyte का formation होता है, B.O.T. lymphocyte का maturation कहां पर होगा, मैंचूर कहां पर होगी, तो मैंचूर कहां पर होगी B.O.T. lymphocyte जो वो मैंचोर कहां पर होगी, बोन marrow के अंदर, और T. lymphocyte के अंदर, वो दोनों है, वो कहां बनते हैं, और कहां mature होता है, तो वह इमने simple से आंसर दे दिया, वो प्राइमरी lymphoid organ जो है, वह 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 यह अंदर बात समझ में आगे चलो अब आपने कहा कि भाई ठीक बात है आपकी बात है कि formation और जो maturity है वह तो primary lymphoid organ के अंदर होती है लेकिन इस secondary lymphoid organ अंदर होता है maturity और formation तो बन गए बन भी गए और mature भी हो गए लेकिन secondary lymphoid organ है इनका क्या काम है तो मैंने कहां आ जाओ इधर इनके अंदे क्या होगा proliferation होगा और differentiation होगा mature तो हो गए लेकिन आप जो primary lymphocyte जो क्या हो बी लिंफोसाइट है यह क्या करेंगे अपनी जो है संख्या बढ़ाएंगे अपनी जो numbers है उनको बढ़ाएंगे कहां पर बढ़ाएंगे जी secondary lymphoid organs के अंदर बढ़ाएंगे यह कौन से होता है उनको बताओंगा अभी आपको लेकिन secondary lymphoid organs के अंदर बढ़ाएंगे होगी वो लड़ाए का पर होती है इंकी वो लड़ाएंगे करता है कहां पर secondary lymphoid organs के अंदर करते हैं बनते कहां है प्रैमरी लिंफोसाइट और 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 इनकी लड़ाएंगे जो है कोई एंटीजन ब्लड के अंदर गुस गया तो ब्लेड कहां से जाएगा क्या होगा उस आंटीजन को ट्रैप कर लिया जाएगा ठीक है आगशे नोड नोड ये छोओ है स्टिस्ट ये व th ऑप्रे किस्यो अगर ते सी चुके आंदर कोई एंटीजन चला गया है तो उसको ट्रैप करेंगे फिर अटांसिल्स जो आपकी आपके लिए में होतना टॉंसिल्स ठीक है ये विकशा है ना 50% लिए टीशू जो है मुकोर्षा के साथ में जो असोचिएड लिंफोड टीशू है उनको क्या बोलते हैं और जो यह माल्ट है यह 50% लिंफोड टीशू बनाता है वाठीक है एक है अपेंडिक्स को भी याज रख लेना वहीं इसको भी याज रख लेना है बिचारे को तो किया सेकेंड़ी आपके क्या होगा secondary lymphoid organ होगे कोई दिकत नहीं होई चाहिए मेरे साब से lymphoid organ दो प्रकार की होता है जी primary lymphoid organ secondary lymphoid organ जो है ना primary lymphoid organ है उसके अंदर formation नहीं किसका अब बात कर लेते हैं जी आजो बी लिंफोसाइट जो है वो क्या बनाता है plasma cell और memory cell दो चीज़े बनाता है plasma cell और memory cell बनाता है लेकिन अगली बार जब वो आएगा ना तो उसके लिए पहले से antibody तयार रहेंगी तब वो पहचान लेगा अपना body जो है उसको पहचान लेगी और उसको मार देगी वहीं और उसको क्या है प्लाजमा यह बनाती है और प्लाजमा सेल बनाती है यह प्लाजमा सेल करेगी यह प्लाजमा सेल तो antibody बनाती है अब ती लिंफो सैट के बात करते है T-Lymphocyte के अंदर तीन परकार की cell बनाती है, एक TH cell, एक TK cell और एक T-S cell, क्या होता है, TH cell का full form क्या है, T helper cell, यह T helper cell है मैंने अब सब की help करेगी, help किसकी करेगी, जो T helper cell है किसकी help करेगी एक तो किसकी help करेगी, antibody बनाने में B-Lymphocyte की help करेगी, पॉड़ को की रूगँ रहना बनाया फर्ट तो बहनेगा न को बनायेगा बनालए गांदब साइट हे वह बनायगा कोण बिल निम्फोसाइट नि की बनाती हैं स्थियंग संतरु लेकिन वह काम सब स्वार्ग करें खाना बनागी इंसां जनी गहांगी वैसे यह ज्यावेल लेकिन ब्शाइय जेशे लेकिन लगस्ट कर देता है हेँं कष्य लिफसइटि टीधे वफ करती है टीकलर संह्ति जो थी स्थ हूं इसकी कर देंगी वहां है कि यहां पर प्रॉष्ट कर देंगी प्रॉष्ट नगी पॉष्ट से ला जाएगी पीफिरेसर सेल क्या कर देकी यह अगराने कप कर देगी यह करेंगी चिरुआए इनको शांत करने कद आप और है बहुत ही अग्रेसिव टैप की सहल रहे है जब आदे भावनाओं में आ जाती है, भावनाओं में आ जाती है, ने कंड करके और गोली जात है, जहें इसको शान्त करने का काम करती है जैन्ह कि भावनाहों में आती है कि में ही इमोषिनल वह गोली चुला रहा है आंक बंद करकर गोली चला रहा रही तो सामने एंटिज्वन मर जारेगा पता नहीं को स्हों और अपने बाली और मार देगा है कि यह ज्याज धिमागों यूज करती नही una अपना दिमाग जना चला आड एक हम करती है साथ मैं अपना सेल्स को मारतुयों करता है तो इस तो चैल रहनी को रहा है कि अपनीस के ऑवस्तुनब तो इन्सका करेंगे यह चली हो जाएंगा बिल्कुल गोल डिब्लम क्षोल्यवन मुक्न शुक्षार 75 जकाती हैं एक गुली जळाते हैं अपने वालेों के लगे रही है 10 10 15 अपने लड़के या है लडाई करने हापस में. पथा नहीं उसमें आपने य्गॉला हाथा भी उसको पता नहीं जाहे ांद तो इसको आपन ियाद हरे जहेग decía कि हुए उसको फट खपड के रहे थो एक उनमें ऐसा रहेगा तो सम्झाने बुझाने थैकाम करेगा कि भाई यह तो अपने वाला इसको तो मतमार कम से कम, यह तो अपने वाला ही है इसको मतमार, तो यह ती suppressor cell है वैसा ही काम करेगी, यह T killer cells जो है इनको suppress करके रखेगी, कि भाई तुम जो antigen को मारो वह तो अच्छी बात है, अपने वालों को मतमार है ना, चीक है, तो यह तीन क्या दे रखा है, antibody का एक cartoon दे रखा है, इसको भी थोड़ा सजाना भी देख लेना, इससे कैसे बन सकता है उसकी बात कर लेते हैं, बाकि antibody दिखती ऐसी नहीं है, यह ते cartoon है, जिसने cartoon representation है, बाकि ऐसी नहीं दिखती एक antibody, लेकिन इस cartoon से भी क्यूशन हो सकते हैं, तो वो उन इसके लिए कोई confusion नहीं है, जो बड़ी है वो heavy chain है, जो छोटी है वो light chain है, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर यह क्या है, यहाँ पर antigen binding site है, मतलब कोई antigen आएगा, यह antibody है, यह मारती कैसे antigen को उसकी बात कर रहा हूँ, यह antigen आया, इसको यहाँ फिट कर लेगी, यहाँ antigen binding site है, यह इसको fit कर लेगी, fit करने के बाद में इसको मार देगी, यहाँ पर यह antigen आया इसको यहाँ पर fit कर लिया जाएगा, उसके बाद में क्या है, इसको मार दिया जाएगा, यह ऐसे काम करती है antibody, antibody कैसे काम करती है, वो आपको पता लग गया, अब इसके अंदर question क्या तो आपको जान में कने की, जरूरत है नहीं, तेकर है, इस डियाग्राम से इतना ही चलते हैं, फिर इधर, जो आपकी antibodies है, वो कौन-कौन सी है, उनकी बात कर लेते हैं, antibody क्या है, immunoglobin, इम्यूनोग्लोबिन, ये कौन-कौन सी है, एक था IgG, IgA, IgM, IgD, IgA, IgE, तो ये क्या है, ये 4-5 आप टाप की क्या है, आपकी antibody है, इनको आप धा क्या है, जाधा मातरा में होती है, कोन जाधा quantity के अंदर होती है, कोन कम quantity के अंदर होती है, ये पूंछलाआ जाता है, तो इसका sequence मनी आप बता रहा कैंशना है, गों क् होती है यहादा को सबसे जदा होती है, फिर IgA, सबसे चल्दा कोन IgG, उसके बाद में IgA, उसके कम होती है, उसके कम कोन IgM, उसके कम कोन IgD, उसके कम कोन IgE, तो यह क्या है, आपका decreasing order है, क्या है, decreasing order है, सबसे चल्दा कोन IgG, IgA, फिर उसके कम कोन IgA, उसके कम कोन IgM, उसके कम कोन IgE, तो यह आपको याद रखना है, कैस गम दे, क्या बोल रहा है, कि गम दे, गम दे, ठीक है, तो इसे आप याद रख सकते हो कैसे, कि बाई, ऐजी जी जी जो है, उसके सबस्चे ज़्यादा है, अब इनके बारे में खास बात भी कुछ है, जो आई जी ए है, यह कब निकलती है, यह अटी बोडी जो है, यह पूछ से लिए आता है क्यूशन तो आईजी बोडी सिल एक है जब इलर्जी होती है चब कौन सी निकुलती हैई इड़ी एंटी झाली है जब किसी को किसी चीज से allergy हो रही है तब कौन सी antibody आएगी IgE antibody आएगी कौन सी antibody IgE antibody आती है allergy के अंदर फिर एक उखर point है भई कि heaviest इन सब में यह जो 5 antibody बताई है आपने इन सब में heaviest कौन सी है सबसे भारी antibody कौन सी है तो भारी बरकम कौनसी है IgM antibody, कौनसी IgM antibody कौनसी है? heaviest है, सबसे भारी कौनसी है? heaviest कौनसी है IgM, IgA जो antibody है कहां से मिलती है? Human Reproduction के दर बता चुका हूँ, कहां से मिलती है? Colestrum से, कहां से मिलती है? Colestrum से, Colestrum क्या बवाल है जी? 1st milk आता है, मदर से exemplo 1st milk आता है यëलो बभाल का, उसे क्लेस्ट्रम क्या बोलते हैं है colestrum के अदर क्या होता है? IgA antibody होती है, कहां से मिलती है? Colestrum से मिलती है, IgG antibody के बारे में भी खास बात है sorasi solas şadhy Ilayche खास बात है कि gyak cross placenta, यह placenta को कर सकती है मतलब मतलब कि जब जब embryonic stage में जब बच्चा था जब embryonic stage में बताता है तो मदर से क्या है placenta के थुरू connected रहता है तो मदर के अंदर होंगे IgG antibody बनी हुई होंगी और जो IgG antibody किसे ऐक अंदर चल जाती है embryo के उतर चली जाती है किस के थिए placenta को कौन सी ऐसी City,コ talked को जो क्या कर सकती है Placenta को तो आपको ela कossing साम से रहता है ६ यह से अंटी बाट है जो क्या devoted कर सकती है ले संसिर मातर मैं वे कूछ ऑपको वे लिख ल्काहर्ट है आपको यहां akerslles कि बात कर लेते हैं अरफ उमराल ना थेरे श्लमीर करते हैं लिए अधी अति इसको काम करेंगी अब अब दूसके करते हैं? बनती हैं जो हो सिर्फ बनाती है तो मैंने कहाँ भाबू अभी थोड़ी देहर पहले में आपको बता है कि बनाती है खाना एक इंसन बनता है लेकिन इसकी help करते हैं बनाती लेकिन यह तिनिम जो है ना यह इसकी हेल्प करती है एंटी बोडी फोर्मेशन के अंदर कोई दिक्कत है यहां तक नहीं होनी चाहिए फिर का सेल मीडे। इम्मिनिटी, cell-mediated immunity, यह किसके होती है, वही टीलिंफोसाइड की होती है, तो क्लोज रिलेक्टिव की ही ली जाती है, उसके अंदर भी tissues match करके उसके बाद में ली जाती है, यह organ transplant को काम देखती है, अगर इसके मुताबिक वह चीज नहीं हुई, तो उसको reject कर दिया जाएगा, छोड़, फिर बात करें, acquired immunity की बात कर लेते है, acquired immunity की अंदर बात कर लेते है, एक होती एक्टिव और एक होती पैसिव एक्टिव और पैसिव एक्टिव क्या है बाई बोडी एक्टिव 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 बनाई antibody injection के थ्रियू दे रहे हैं वो क्या है पैसिव आओ गई वो क्या हो गई पैसिव हो गई और active के अंदर को नाएगा कि बनी body खुद antibody बनाएगी अपनी body खुद antibody बना रही है active टाइप की है बाहर से बनी बनाई antibody उसके अंदर ठोक रहे हैं वो कौन सी हो गई पैसिव हो गई ठीक बात है अब active के अंदर क्या होती है बई active के अंदर बोड़ी तो बनाती है लेकिन इसमें क्या है एक होती कि भाया आपने कहा कि smallpox जब वह एक बार बार नहीं होता लेकिन हमें जुकाम तो बार बार होता है उसके खिलाफ antibody क्यों नहीं बन जाती तो मैंने कहा जुकाम बार बार इसलिए होता है क्योंकि हर बार जो है वो एक virus से नहीं होता अलग-अलग strain के virus से जुकाम होता है कोल्ड हो ही जाएगा चलू फिर क्या है आड़ इंटी बोडी बनाएगी लेकिन आटीफिशल तरीके से कैसे भई आपको एक्सीनेशन वेक्सीनेशन सब को है सब कुनी लगा एक पूरा का इंजिक्शन थी करते हैं कि अदर करते कुछ नहीं है इसके अंदर इंजक्शन में DOंब होता है। गौरोणा की वकसी need to cross on की में कि आंदे कोई दवाई नहीं इसके अंदे कोरोणा ही वह कोरोना कैसा है उसको कमजोर कर के कर दिया है को कोरोना है तो और को माराने के बाद में क्या कर दिया गया उसको है वो कुलणा इंदर जाएगा तो अपना थोड़ा पर्वाव दिखाएगा Glasट कर दिया गया है कुछ पता ही नहीं तो किससे बहुए zod परवाव दिखा रहा था उसको कमजोर किया गया था लेकिन ऐसे खिलाफ का आपक्दी बॉडी बनाना स्टार्ट कर दी अपनी बोडी को षोल गया कीरों सथा नामी कोई नहीं भीमारी आई है ठीच है और अपनी बोडी के अनदर आ चुकी है अब इस बार तो क्या है कम जो रहा है यह तो अपन इससे लड़ लिए तो अब को अपनी बोडी को पता लग गया कि ऐसा भी कोई आ सकता है इसलिए उसके खिलाब क्या बना दी एंटी बोडी बना ली अब जब दूसरी बार रियल में जब कोरोना अटेक करेगा तब क्या ह होंगी पहले से खिलाब क्या एंटी बोडी तयार रहेंगी और जैसे ही वह गुशेगा उसको धर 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 मार दिया जाएगा ठीक है तो यह वेक्सीन का सारा खेल होता है वेक्सीन के अंदर कुछ भी नहीं होता वही जो जिस पैथोजन से जो बिमारी होती है उसी पैथोज बस जो अब पैसिव की बात कर लिए पासिव क्या करते है बनाई यहाँ पर तो क्या करता है जो पूंदा सरी क्या चारा था भासाऊ हो सरीर. यह और शैंधिकाव यह слघ हो गारिय दांगा के अंदर डाली जाएंगी बनी बनाई एंटी बोडी जाएंगी कैसे डालेंगे वो देखो भी इसमें भी दो परकार के तो नेचुरल और अर्टिफिशल अब आप बोलोगे आप बोल रहे हो कि बनी बनाई एंटी बोडी ला रहे हैं तो वो नेचुरल कैसे हो सकती है आज हो लेकिन आई तो पा Kelvin करो ची हो जी मदर से आएंगी नेचरंट कहां सेНу एंगी मदर से मिलेंगी आईका पूरे अज़ी जो किसी आफार कि गोडिवा जो किसके आएंगी जो philosophie चीए ज किसके अंदर बाएन्टीर टरीके से सबनी है Mother के अंदर तो वो निच्रल तरीके से बनी है फिर motherसे वो कहाँ आ गई? बेडी के अंदर आ गई ठीक है तो antibody किस प्रकार कही है? वो natural तरीके क ही आ गई किसके अंदर? बेडी के अंदर आ गई किसलिए वो ने च्रप है natural है लेकिनI, passive तरीके से और государ calorie कर सकती है अब छोड़ी देर पहले मən ai को सब्सक्रता कर सकती है अब वो प्लेसिंटा क्रोस कर सकती है आप ही थोड़ी देर पहले करें मैंने आपको कि आईजीजी जो है वह केर्करोफ प्लेसेंटा क्रोजस कर सकति है मतलब मदर से वो बच्चे के लिए पर देन थे आ ज op को मदर से बेबी के अंदर आ जाएगी आई-जीए और डिजी किसे दर आगी आपिशन के अंदर आ गई तो यह आठीफिशल हो गई अब इम्म्यून आपको एक ग्राफ बताता हूं नग्राफ बता दो कि जब पहली बार क्या आएगा तो पहली बार प्रस्ट टाइम पर और यह का है सकेंड टाइम पर सेंपर आएगा तो यह रस्पोंस वो इतना बड़ा दिखेगा ना बड़ा क्यों दिखेगा क्यों कि मेमरी के वज़से किसके वज़से मेमरी के वज़से अपनी बोड़ी को याद रहेगा कि ऐसा को पेथोजन पहले आया था और इसके खिलाव रहे ने अंटी बोड़ी बना रखी है तो उसको क्या है रेस्पोंस दिखाएंगी उसको मार दिया जाएगा तो यहां तक अपन ने पढ़ लिया ए को यादि मुली थोड़ी चोओर बाते करेंगे वह करेंगे पर नेक्स लेक्टर के अंदर इस लेक्ठर के अंदर पढ़िए इतना ही यह साहि आपको लोगी को मंट सेक्षे कि ने क्णे की जूरू बताना वीडियो बासे राख कर देना हमनें दोस्ते साथ वेस्गें सबी मिलते नेक्स लिखते के अदम तो पर क्रेंब बढ़ते रहो